आपकी सांसें जो ऑटो नर्वस सिस्टम के थ्रू हमेशा चलती रहती है, चाहे आप सोए हुए हो या जागे हुए। आप सोचते हो कि हम शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए ही सांसें लेते हैं, लेकिन उसकी क्षमता कहां तक है आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते। सांसों का सीधा असर आपके मानसिक स्तर पर पड़ता है। आपकी मानसिकता सांसों के पैटर्न के हिसाब से ही काम करती है। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स है तो आपको पता ही होगा कि पूरे ब्रह्मांड में हर एक चीज तरंगों पर ही काम करती है। आपका हर एक विचार, जो आप सोचते हो, जो आप बोलते हो, सब कुछ तरंग के रूप में घूमते रहते हैं। और telepathy मतलब किसी के दिमाग में घुसकर उसके विचार को पढ़ना या उससे कुछ करवाना, telekinesis, mind reading और कई ऐसी चीजें जिसे आप जादू या फिर चमत्कार कहते हो, सब तरंगों से ही होता है। आम इंसान एक मिनट में पंद्रह से सोलह बार सांसें लेता है, लेकिन अगर आपकी सांसें नेचुरली बिना किसी जबरदस्ती के ग्यारह से नीचे आ जाए तो आप तरंगों की दुनिया को समझना शुरू कर देते हो। जानवरों के कंपन को आप समझने लगते हो। और सांसें जब नौ से नीचे आ जाती है तो पेड़ पौधे और नेचर जो मैसेज दे रही है उसे स्पष्ट रूप से समझ पाते हो। और अगर आपकी सांसें छह से कम हो जाती है तो फिर आप निर्जीव चीजों की कंपन को भी समझ सकते हो और आप ब्रह्मांड के सभी रहस्यों तक पहुंचकर भूत, भविष्य और वर्तमान स्पष्ट रूप से देख पाओगे। ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.